इन सर्दियों में फैमिली ट्रिप प्लान कर रहे हैं? आइए Yoga Nagari rishikesh में। गंगा का अखंड प्रवाह, उसके तट पर बसे आश्रम और हर किसी के मन को छूने वाला खाना, ये सब और rishikesh की कंप्लीट टूर गाइड देखिए इस वीडियो में। हेलो दोस्तों, sugarspicenice hindi में आपका स्वागत है। मेरा नाम है श्वेता और आज हम आए हैं देवभूमि Uttarakhand में। ये भारत के सबसे आध्यात्मिक राज्यों में से एक है और दुनिया भर से लोग यहाँ तीर्थ यात्रा करने के लिए, योगा और ध्यान सीखने के लिए और गंगा नदी में पावन होने के लिए आते हैं। इसी पवित्र नदी के तट पर बसा है एक छोटा सा शहर rishikesh. भारत को योगा की जन्मभूमि कहा जाता है और rishikesh दुनिया का योगा कैपिटल भी है। चार धाम यात्रा की शुरुआत भी इसी शहर से होती है। ये शहर Uttarakhand के देहरादून डिस्ट्रिक्ट में आता है और ट्रेन, फ्लाइट और रोड से अच्छे तरीके से कनेक्टेड है। सबसे नजदीकी एयरपोर्ट है देहरादून का जॉली ग्रांट एयरपोर्ट और वहां से 1.5 घंटे की दूरी पर है rishikesh. मुंबई, दिल्ली, अहमदाबाद, जयपुर जैसे शहरों से यहाँ डायरेक्ट फ्लाइट्स है और यहाँ से वन वे टिकट 3 से 5 हजार रुपए से शुरू होती है। छुट्टियों के वक्त शायद ये दाम बढ़ भी सकते हैं। देहरादून एयरपोर्ट पर प्राइवेट कैब्स और ओला जैसे कार रेंटल्स है और वहां से rishikesh की 35 किलोमीटर की दूरी के लिए लगभग 1600-1700 रुपए लग जाते हैं। अगर आप ट्रेन से आना चाहते हैं तो सबसे नजदीक है Haridwar स्टेशन। यहाँ पर भारत के अनेक शहरों से शताब्दी और एक्सप्रेस ट्रेन आती हैं। यहाँ पर वंदे भारत ट्रेन भी आती हैं और अगर आप ऐसा अनुभव देखना चाहेंगे तो मुझे कमेंट्स में जरूर बताएं। रोड से भी rishikesh हाईवे से जुड़ा है और दिल्ली, चंडीगढ़, शिमला से यहाँ प्राइवेट कैब्स भी आती हैं। करीब 4-5 हजार रुपए में आपका सफर तय हो सकता है। अब rishikesh पहुंचकर क्या क्या करना है ये तो मैं आगे बताऊंगी, पर उसके पहले इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर दबाएं ताकि ये सारी जानकारी वाली नई वीडियोस आते ही आपको पता चले। rishikesh पहुंचकर सबसे पहले नजर आती है ये विशाल गंगा नदी। यहाँ आते ही एक अलग ही शांति महसूस होती है। गंगा का पवित्र प्रवाह, उसके तट पर बसे आश्रम और उनके पीछे Uttarakhand के सुंदर पहाड़, क्या दृश्य है। यहाँ पर कई सारे आश्रम भी है और उनमें से एक है स्वामी शिवानंदा का आश्रम। ये 1936 में शुरू हुआ और यहाँ पर योगा और वेदांता के पहलू सिखाए जाते हैं। यहाँ पर स्वामी शिवानंद जी की महासमाधि भी है और आश्रम के अंदर अलग अलग मंदिर भी हैं। यहाँ खाने पीने की और रहने की भी सुविधाएं उपलब्ध हैं। अगर आप उस धार्मिक माहौल में रहना चाहते हैं, गंगा के पास, rishikesh के बीचों बीच, तो ये आश्रम बहुत ही अच्छी जगह है। इसकी बुकिंग ऑनलाइन नहीं होती, वहां जाकर अवेलेबिलिटी के अनुसार मिल सकती है।
इस आश्रम से बस 5 मिनट पैदल चलकर आप राम झूला पहुंच जाएंगे। ये करीब 37 साल पुराना है और 230 मीटर लंबा है। यहाँ से चलकर या स्कूटर लेकर आप दूसरी तरफ जा सकते हैं। इस ब्रिज के बीचों बीच खड़े रहकर दोनों तरफ गंगा नदी का बहुत ही सुंदर नजारा आता है। राम झूला के जैसे यहाँ पर लक्ष्मण झूला भी है, लेकिन ये फिलहाल बंद है क्योंकि इसका रेनोवेशन शुरू है। राम झूले के पास है परमार्थ निकेतन आश्रम। ये rishikesh का सबसे बड़ा आश्रम है और यहाँ 1000 से भी ज्यादा कमरे हैं। ये गंगा घाट के बहुत करीब है और यहाँ सामने भगवान शिव की इतनी बड़ी मूर्ति है। रोज शाम में यहाँ गंगा आरती भी होती है और उस वक्त तो ये लोगों से पूरी तरह भर जाता है। इसी एरिया में rishikesh का मार्केट भी है। यहाँ पर sling bags, purses, kurtis, pants, बहुत सारी अलग अलग चीजें आपको दिखेंगी। अगर आप शॉपिंग करने में इंटरेस्टेड हैं तो यहाँ जरूर आएं। शाम में इस जगह का वातावरण ही बदल जाता है, लोगों की भीड़ बढ़ जाती है और क्योंकि हर शाम गंगा की आरती होती है तो चलिए मैं आपको ले चलती हूँ त्रिवेणी घाट पर। यहाँ पर गंगा महाआरती होती है। ये rishikesh का सबसे बड़ा घाट है। इस घाट पर वैदिक मंत्रों के साथ की गई आरती देखने बहुत से लोग आते हैं। ये हर शाम 6 से 7 बजे के बीच होती है। यहाँ 10 से 12 पुजारी खड़े होकर एक ही सुरताल में गंगा जी की आरती करते हैं और ये दृश्य इस पूरे माहौल को और भी पावन बना देता है। शाम में चांद की रोशनी में चमकते पानी में ये दिए भी कितने सुंदर लगते हैं। आपकी rishikesh की ट्रिप इस आरती को देखे बिना अधूरी है। इसे अच्छे से देखने के लिए शुरू होने से पहले ही आकर आके रुक जाएं ताकि आपके बढ़िया दर्शन हो पाएं। गंगा जी की आरती देखने के लिए एक और जगह है शत्रुघ्न घाट। ये त्रिवेणी घाट से थोड़ा छोटा है लेकिन यहाँ पर भी वही पवित्र माहौल है। यहाँ से भी गंगा का सुंदर रूप नजर आता है। भारत में सिर्फ 2 शत्रुघ्न मंदिर है और उनमें से एक इस घाट पर है। गंगा नदी के विशाल रूप को थोड़ी कम भीड़ से देखना चाहें तो मेन टाउन से थोड़ा आगे इस पॉइंट पर आ सकते हैं। यहाँ गंगा नदी rishikesh में प्रवेश लेती है, आगे बहकर नीम बीच और तपोवन पहुंचती है। अब चलते हैं मेन मार्केट एरिया से थोड़ा दूर। यहाँ पर है गुरुद्वारा श्री हेमकुंड साहिब। यहाँ बहुत शांति है और बहुत से लोग यहाँ सेवा करने भी आते हैं। यहाँ पर म्यूजियम भी है जहाँ सिख समुदाय की हिस्ट्री और उनके संघर्षों का अनुभव होता है। ये फ्री ऑफ कॉस्ट है।
अगर आप स्पिरिचुअल चीज़ों के अलावा यहाँ कुछ अलग करना चाहते हैं तो आप यहाँ बोट राइड ले सकते हैं। ये भी गंगा नदी में ही है और बारिश के अलावा सभी सीजन्स में शुरू रहती है। एक तट से दूसरे तट पर जाने के लिए इसकी कीमत करीब 40 रुपए है। वैसे ये छोटी बोट राइड है लेकिन बहुत ही मजेदार है। अगर आप और भी ज्यादा सीनिक या एडवेंचरस एक्सपीरियंस लेना चाहते हैं तो आप रिवर राफ्टिंग जैसी चीजें कर सकती है। rishikesh रिवर राफ्टिंग के लिए मशहूर है और उसकी कीमत थोड़ी सी ज्यादा है, करीब 700 रुपए प्रति व्यक्ति से शुरू होती है। ये सारी जगहों पर घूमने के लिए आप प्राइवेट कैब कर सकते हैं या लोकल रिक्शा ले सकते हैं, लेकिन सबसे बेस्ट और बजट फ्रेंडली ऑप्शन यहाँ घूमने के लिए है रेंटल वाले टू व्हीलर्स। इसकी कीमत 500 रुपए पर डे से शुरू होती है और सीजन के हिसाब से कम या ज्यादा होती रहती है। अगर आप छोटे ग्रुप या सोलो ट्रैवल कर रहे हैं तो ये ऑप्शन बेस्ट है। अब आते हैं rishikesh के स्वाद और जायके चखने। यहाँ का माहौल भले ही बहुत आध्यात्मिक और धार्मिक है, पर यहाँ खाना हर तरह का मिलता है। नॉर्थ इंडियन डिशेस से लेकर ऑथेंटिक इटालियन खाना सब मिलता है। पर हाँ, ध्यान रखें, इस पूरे शहर में सिर्फ वेजिटेरियन खाना है। यहाँ पर नॉन वेज खाना और अल्कोहल यानी कि दारू बैन है। लेकिन खाने के लिए यहाँ इतने अलग अलग रेस्टोरेंट्स और Cafes हैं, और वो भी गंगा किनारे, कि आप बाकी सब भूल जाएंगे और ये खाना और ये नज़ारे एंजॉय करेंगे। सबसे पहली जगह है चोटी वाला। ये यहाँ के सबसे मशहूर रेस्टोरेंट में से एक है। rishikesh की हर फूड गाइड में इसका नाम सबसे ऊपर है। ये यहाँ पर 30 या 40 सालों से है और राम झूले के पास है और इसके एंट्रेंस पर ही आपको चोटी वाला जी स्वयं बैठे नजर आएंगे। यहाँ पर एक दूसरे के बगल में दो चोटी वाला रेस्टोरेंट्स है और इनमें से किसी में भी जाएं दोनों का खाना सेम ही लगता है। यहाँ की मस्ट have चीजें हैं इनकी थाली और इनके छोले भटूरे। थाली में है पुलाव, रायता, स्वीट डिश, कड़ी या दाल, मिक्स वेज सब्जी, पनीर की सब्जी, दाल मखनी, सैलेड, पापड़ और रोटियां। इसकी कीमत है करीब 450 रुपए और ये लिमिटेड थाली है, आप इसे शेयर भी कर सकते हैं। पीने के लिए यहाँ पर आपको फ्रेश जूसेस, मसाला शिकंजी, लस्सी ये सब मिलता है। अगर आप थोड़े कम दाम में अच्छी क्वालिटी और पेट भर के खाना चाहते हैं तो ये जगह ठीक है। लेकिन अगर आपका फूड बजट थोड़ा सा ज्यादा है, जैसे कि 500 रुपए से अधिक पर मील, तो आप यहाँ के Cafes जरूर एक्सप्लोर करें। rishikesh में हर पड़ाव पर अनोखे Cafes हैं और कई तो बिल्कुल गंगा किनारे पर हैं। ऐसा ही एक कैफे है गंगा व्यू कैफे और नाम से तो पता चल ही गया होगा कि यहाँ से गंगा नदी दिखती है। वो रहा लक्ष्मण झूला, सामने हरे भरे पहाड़ और ये रहा इस विशाल नदी का पैनोरामिक नजारा। यहाँ पर चीज केक, चाय, coffee, juices, soup, salads, pasta और बहुत सारी चीजें मिलती है। और यहाँ खाने पीने के लिए पर पर्सन करीब 500 रुपए लग जाते हैं। ये है इनकी मॉर्निंग पंच स्मूदी। इसमें गाजर, अनार, ऑरेंज, अदरक ये सब है और ये एक बहुत ही हेल्दी बेवरेज है। अगर आपको कुछ रिफ्रेशिंग पीने का मन हो रहा है तो आप मोहितो भी ले सकते हैं। खाने में मैं रेकमेंड करूंगी इनका tomato soup, fries, pizza, Hakka noodles और veggies in hot garlic sauce, और डिजर्ट में इनके चीज केक, चॉकलेट केक्स, ये तो मस्ट ट्राई हैं। इस खाने के साथ ये व्यू कितना बेहतरीन लगता है। अगर आप rishikesh आएं तो इस कैफे और इस व्यू को बिल्कुल भी मिस ना करें। ऐसा ही एक शानदार नज़ारा मिलता है जर्मन बेकरी से। ये भी लक्ष्मण झूले के पास है और यहाँ से थोड़ा सा अलग नज़ारा है, लेकिन ये भी उतना ही खूबसूरत है। यहाँ पर बहुत सारी बेक चीजें आपको मिलेंगी, उनके साथ सैलेड्स, जूसेस, बर्गर्स, चॉप्सी जैसी चीजें भी मिलती हैं। यहाँ मस्ट ट्राई है इनका एप्पल स्ट्रडल। इसमें सेब के स्लाइसेस हैं और बाहर से ये बेक्ड कवरिंग है। इसकी कीमत है करीब 180 रुपए और बाकी बेक्ड चीजें भी 200 से 250 रुपए के अंदर मिल जाती है। जर्मन बेकरी और गंगा व्यू कैफे तो यहाँ की बहुत ही फेमस जगह है, लेकिन rishikesh में कुछ हिडन जेम्स भी हैं जो मस्ट विजिट हैं, जैसे कि ये हाइड आउट कैफे। ये एक्चुअली छिपा हुआ है क्योंकि इसकी लोकेशन आसानी से नहीं मिलती, पर don't worry, मैंने आपके लिए डिस्क्रिप्शन में मैप्स की लिंक छोड़ दी है। यहाँ गंगा के खूबसूरत व्यू के साथ साथ ये हरियाली भी है और इस पूरे कैफे का ये अनोखा एस्थेटिक भी है। कैफे में बैठने के लिए बहुत सारी जगह है और इस शानदार व्यू के साथ खाना खाने का मजा ही कुछ और है। यहाँ लोकल इटालियन और एशियन डिशेस मिलते हैं। Burger, pizza, sandwiches, pasta, noodles, ये सब आप यहाँ पर एंजॉय कर सकते हैं। मैं रेकमेंड करूंगी इनका chunky garden fresh veggie burger. इसमें ढेर सारी सब्जियां हैं और मेयो भी आता है और इसके साथ कुछ फ्राइज भी हैं। ड्रिंक्स में इनका मोहितो बहुत रिफ्रेशिंग है। यहाँ खाने के लिए लगभग 500 रुपए लग जाते हैं, लेकिन खाने से ज्यादा इसकी खास बात है कि ये सीधा गंगा घाट से जुड़ा हुआ है। यहाँ से सीढ़ियों से आप नीचे इस प्रोमेनाड पर जा सकते हैं। इस प्रोमेनाड एरिया में आकर बिल्कुल मुंबई के मरीन ड्राइव की याद आती है और शायद इस जगह का नाम मरीन ड्राइव ही है। यहाँ से आप कैफे भी देख सकते हैं और थोड़ी और सीढ़ियों से नीचे आकर आप बिल्कुल गंगा घाट के पास बैठ सकते हैं। इस जगह पर त्रिवेणी घाट से बहुत कम भीड़ है और बहुत ज्यादा शांति भी है। rishikesh में एक ऑथेंटिक इटालियन रेस्टोरेंट भी है, इसका नाम है ए तवोला कॉन ते। इसकी शुरुआत 2014 में एक इटालियन शेफ ने की थी और अब इसके मालिक भारतीय हैं। यहाँ पर wood fired pizza, pasta, Italian desserts ये सब मिल जाता है। मैंने तो इनका मार्गरीटा पिज्जा ट्राई किया और वो वाकई बहुत टेस्टी रहा। इसमें टमाटो सॉस और मोज़रेला चीज है और इसकी कीमत करीब 400 रुपए है। ये है कैनलोनी, इसमें पालक और व्हाइट सॉस है और ऊपर से थोड़ा सा रेड सॉस भी है। इसकी कीमत है 400 रुपए। यहाँ डिजर्ट्स भी मिलते हैं और इनका चॉकलेट मूस बहुत टेस्टी है। इसकी कीमत है 250 रुपए। यहाँ वीगन ऑप्शंस भी मिलते हैं। अगर आप टेस्टी इटालियन खाना पसंद करते हैं तो यहाँ जरूर आएं।
Cafes और रेस्टोरेंट्स के जैसे ही यहाँ का Street Food भी थोड़ा हटके है। यहाँ रेगुलर फास्ट फूड कम और लोकल चीजें ज्यादा मिलती हैं और इनमें से एक लोकल फेवरेट है बेकरी ऑन व्हील्स। ये छोटे छोटे ठेले हैं और इनके पास कुकीज, बिस्किट्स और नान खटाई जैसी चीजें मिलती हैं। इसमें गेहूं, बेसन, सूजी, शक्कर और घी होता है और इनका दावा है कि ये मैदा बिल्कुल भी नहीं इस्तेमाल करते और बहुत बार ये अवन से फ्रेश बाहर आते ही आपको मिलती हैं। इनमें अलग अलग फ्लेवर्स भी हैं, बादाम, चॉकलेट। करीब 20 रुपए में 6-7 पीसेस मिल जाते हैं और ये वाला है राम झूले के पास, लेकिन ये बहुत सारे अलग अलग जगहों पर है, तो आप जहाँ पे भी फ्रेश बनता हुआ दिखे वहां पर जरूर ट्राई करें। राम झूले के पास खाने के लिए बहुत कुछ है। यहाँ पर गन्ने का रस भी मिलता है और इसमें पुदीना, अदरक, नींबू डालते हैं और उस वजह से ये बहुत ही टेस्टी बनता है। इसकी कीमत है करीब 40 रुपए। अगर कुछ गर्म पीने का मन है तो यहाँ चाय के बहुत सारे ठेले हैं, कुल्हड़ में चाय मिलती है यहाँ एकदम फ्रेश वाली। Cafes और रेस्टोरेंट्स में खाना खा रहे हैं तो आपका डेली बजट लगभग 800 से 1000 रुपए पर पर्सन हो सकता है। अगर आप rishikesh में Cafes और रेस्टोरेंट्स नहीं घूम रहे हैं तो त्रिवेणी घाट और आश्रम एक ही दिन में घूम सकते हैं। और अगर आपके पास ज्यादा वक्त है तो आप rishikesh के नजदीकी शहर भी घूम सकते हैं, जैसे कि Haridwar, Devprayag, देहरादून। ऐसी ही एक जगह है वशिष्ठ गुफा। ये rishikesh से करीब 30 किलोमीटर की दूरी पर है। यहाँ आप प्राइवेट कैब या ज्यादा लोग हो तो मिनी बस से पहुंच सकते हैं। गाड़ी सिर्फ यहीं तक जाती है। ये है स्वामी श्री पुरुषोत्तमानंद का आश्रम। यहाँ से गुफा के लिए दो रास्ते हैं, एक है ये सीढ़ियाँ और दूसरा है ये स्लोपिंग रास्ता। यहाँ करीब 200 से भी ज्यादा सीढ़ियाँ हैं और उनसे होकर भी और थोड़ा सा चलना पड़ता है। आगे ये आश्रम है जहाँ पर बहुत सारी गाय आपको दिखेंगी। ये है वशिष्ठ गुफा। इस गुफा में सप्तऋषियों में से एक ऋषि वशिष्ठ ने तपस्या की थी। गुफा में शिवलिंग है और पूरा अंधेरा है और हम भी गुफा में बैठकर थोड़ी देर ध्यान कर सकते हैं। सिर्फ 6-7 लोग एक समय पर यहाँ बैठ सकते हैं। बाहर आने के बाद प्रसाद लेकर आप यहाँ से नीचे आ सकते हैं। यहाँ से गंगा नदी बहते आप बिल्कुल करीब से देख सकते हैं और ये नजारा इतना ज्यादा सुंदर है मैं आपको बता नहीं सकती। पहाड़ों के बीच में से ये नदी यहाँ पहुंचती है। यहाँ पर ज्यादा भीड़ नहीं है और खाने पीने के लिए हाईवे पर छोटा सा ठेला भी है और यहाँ तरोताजा कर देने वाला गन्ने का रस बिल्कुल भी मिस ना करें। जिस रोड पर ये गुफा है वो नेशनल हाईवे 7 है और यहाँ से आगे जाकर हम Devprayag पहुँचते हैं। यहाँ से आगे खाने पीने के लिए रुक सकते हैं। एक मशहूर इलाका है तीन धारा। यहाँ पर कई ढाबे और रेस्टोरेंट्स हैं। इनमें से एक है ये सैनिक। यहाँ पर पराठे, मैगी जैसी चीजें मिलती हैं और यहाँ से बस आधे घंटे की दूरी पर है Devprayag. rishikesh से Devprayag के बीच 70 किलोमीटर की दूरी है और डायरेक्टली पहुंचने में 2 से 3 घंटे लग जाते हैं। Devprayag का मतलब है दैवी संगम। यहाँ पर दो पवित्र नदियां जुड़कर गंगा बन जाती है और उनके मिलन को संगम घाट से देख सकते हैं। इस संगम घाट पहुंचने से पहले आता है Prayag view point. National highway 7 पर है और यहाँ से दोनों नदियों का संगम नजर आता है। वहां से आती है अलकनंदा नदी और यहाँ से आती है भागीरथी नदी और आगे जुड़कर शुरू होती है गंगा।
इस प्रयाग व्यू पॉइंट से ये संगम और पूरा का पूरा Devprayag दिखता है। ये उत्तराखंड के आध्यात्मिक स्थलों में से एक है। इस पवित्र संगम को और पास से देखने के लिए इन सीढ़ियों से नीचे उतरना पड़ता है। वैसे तो काफी सारी सीढ़ियां हैं, जल्दी थकान भी महसूस हो जाती है, लेकिन हर कदम पर हम इस व्यू के और नजदीक और करीब पहुंचते रहते हैं। आगे इस छोटे ब्रिज से होकर इस मार्केट एरिया में आ जाते हैं। यहाँ पर आपको स्नैक्स, पानी वगैरह मिल सकता है, तो आप छोटा सा ब्रेक भी ले सकते हैं। आगे रहा संगम घाट। ये अलकनंदा और ये भागीरथी, और ये दोनों नदियां मिल गई और बन गई गंगा। इस निर्मल पानी से हाथ, पैर, चेहरा, बाल और बाहों पर लगाकर पंच स्नान करते हैं। यहाँ पर ऐसे बैरिकेड लगे हैं ताकि पानी में और आगे ना जा सकें, और लिटरली आप इस संगम के बीच में खड़े रहकर ये खूबसूरती देख सकते हैं। यहाँ से दोनों नदियों के अलग अलग रंग भी काफी साफ दिखाई देते हैं। वापस आते हुए रघुनाथ मंदिर में जा सकते हैं। इस मंदिर में 108 सीढ़ियां हैं। कहते हैं रावण की हत्या का प्रायश्चित करने के लिए राम यहीं आए थे। जब आप संगम के दर्शन करने आए तो यहाँ भी जरूर आए। संगम घाट के अलावा भी Devprayag में बहुत सी चीजें हैं। यहाँ पर चंद्रबदनी मंदिर है, रामकुंड घाट है, नक्षत्र वेदशाला भी है, और अगर आप यहाँ एक दिन ठहरें तो ये सब देख सकते हैं। यहाँ पर ठहरने के लिए होटल्स, धर्मशाला और लॉजेस भी हैं। अगर आप rishikesh से Devprayag one day return trip कर रहे हैं तो पर पर्सन ट्रैवल और खाने के साथ खर्चा हो सकता है 2 से 3 हजार के बीच। इसमें आप लोकल ट्रांसपोर्ट और लोकल खाना खाकर थोड़े पैसे शायद से बचा भी सकते हैं। Devprayag rishikesh की दूरी है 70 किलोमीटर। अगर आप उससे भी नजदीक धार्मिक स्थल खोज रहे हैं तो आप Haridwar जा सकते हैं। rishikesh से Haridwar पहुंचने में 30-40 मिनट लगते हैं। Haridwar में दुनिया भर से लोग आते हैं और यहाँ हर 12 सालों में कुंभ मेला भी होता है। ये भारत के 7 मोक्षपुरों में से एक है। कहा जाता है यहाँ आने से मोक्ष मिलता है। इस शहर को कुछ लोग गंगा द्वार भी बोलते हैं और केदारनाथ और बद्रीनाथ जाने वाले बहुत से यात्री यहाँ दर्शन के लिए भी आते हैं। ये है हर की पौड़ी। यहाँ पर भी गंगा आरती होती है और हर रोज यहाँ इतनी ही भीड़ होती है, कभी कभी तो और भी ज्यादा। आरती के बाद नदी में फूल और दिए चढ़ाए जाते हैं और कई लोग इन घाट पर पावन होने के लिए स्नान भी करते हैं। यहाँ पर भी ठहरने के लिए बहुत सारे आश्रम और लॉजेस हैं। यहाँ एक बहुत बड़ा मार्केट भी है जहाँ पर कपड़े, पूजा का सामान, गहने, मिठाई, ये बहुत सारी चीजें मिलती हैं। यहाँ पर चोटी वाला रेस्टोरेंट भी है, तो अगर आप rishikesh में वहाँ ना खा पाए तो यहाँ आ सकते हैं। यहाँ बाकी लोकल खाना भी अच्छा है और उसमें से सबसे बेस्ट चीज है पूरी। हर रेस्टोरेंट में आपको ऐसे बड़ी बड़ी पूरियां और भटूरे डिस्प्ले पर दिखेंगे, तो ये जरूर ट्राई करें। मेरे हिसाब से rishikesh और Haridwar में बहुत ही ज्यादा अंतर है। Haridwar में थोड़ी ज्यादा भीड़ भाड़ है और ये थोड़ी सी ज्यादा कमर्शियल जगह भी लगती है। आप देखेंगे तो इस तरफ एक के बाद एक पंडित बैठे रहते हैं और सभी लोग तो नहीं पर कई लोग यहाँ पैसे ऐंठने के चक्कर में भी रहते हैं।
स्कैम से यहाँ सावधान रहना पड़ता है। कोई आपको स्पेशल पूजा, स्पेशल सीट, स्पेशल तरीके का दर्शन, स्पेशल टीका, ये सब बेचने की कोशिश करे तो उनसे बच के रहें। अगर आप rishikesh से Haridwar आ रहे हैं तो बस या प्राइवेट कैब से आ सकते हैं। बस के प्राइसेस 300-400 के आसपास है और ये दूरी भी कम है। अगर आप rishikesh Haridwar रिटर्न ट्रिप करेंगे तो पर पर्सन 1500 रुपये शायद काफी है। rishikesh का सबसे नज़दीकी एयरपोर्ट देहरादून में है और ये शहर भी घूमने के लिए बहुत ही बढ़िया है। तो rishikesh जाते वक्त या वहाँ से लौटते वक्त आप देहरादून भी एक्सप्लोर कर सकते हैं। देहरादून यहाँ के सबसे मशहूर हिल स्टेशन में से एक है और यहाँ बहुत से लोग इस खूबसूरत माहौल का मजा लेने भी आते हैं। अगर आप भी ऐसा करना चाहते हैं तो आप ट्री ऑफ लाइफ रिजॉर्ट में रह सकते हैं। ये बहुत ही सुंदर इलाके में है और यहाँ से बहुत ही ब्यूटीफुल व्यू दिखता है। इस रिजॉर्ट में खाना भी अच्छा मिलता है और कई पहाड़ी डिशेज भी आपको ट्राई करने मिल जाएंगी। इसकी प्राइस पर नाइट है लगभग 6 से 8 हजार रुपए। अगर आप यहाँ आए तो एलोरा बेकरी की फेमस गुडीज भी जरूर ट्राई करें, खास करके उनका कैरेट केक। ये यहाँ की फेमस और काफी पुरानी बेकरियों में से एक है। अगर आप देहरादून के बारे में और जानना चाहते हैं तो मुझे कमेंट्स में जरूर बताएं। देहरादून से बहुत ही करीब मसूरी भी है, ये भी बहुत ही मशहूर हिल स्टेशन है और अगर आप यहाँ का ट्रिप देखना चाहते हैं तो वो भी मुझे कमेंट्स में जरूर बताएं। मेरे हिसाब से Devprayag और Haridwar के बीच में rishikesh आता है। एयर ट्रैवल के हिसाब से भी rishikesh ही एयरपोर्ट के सबसे नजदीक पड़ता है, तो रहने के लिए rishikesh थोड़ी सी बेहतर चॉइस है। rishikesh में रहने के लिए बहुत सारे आश्रम हैं और अगर आप थोड़ा और कंफर्टेबल स्टे करना चाहते हैं तो आप लॉज या होटल चुन सकते हैं। यहाँ पर बेसिक होटल की कीमत है 1000-1200 रुपए प्रति रात, लेकिन अगर आप थोड़ा 3 स्टार या उससे बढ़कर एक्सपीरियंस लेना चाहते हैं तो मेरे पास आपके लिए एक रिकमेंडेशन है, योग निकेतन बाय संस्कृति। ये गंगा के बिल्कुल किनारे पर है और यहाँ का स्टे बहुत कंफर्टेबल है और खाना भी बढ़िया है। ये है इनकी प्रीमियम गंगा व्यू रूम। यहाँ से सच में बहुत ही सुंदर नजारा दिखता है। सुबह में यहाँ ब्रेकफास्ट बुफे होता है, हर शाम यहाँ पर हाई टी भी होती है और इसमें चाय के साथ पकौड़े, वड़ा पाव, सैंडविचेस और कई सारे स्नैक्स मिलते हैं। इस होटल के रेस्टोरेंट से भी गंगा नदी का शानदार नजारा दिखता है और बस इस व्यू की वजह से ये जगह और भी खास है। और क्योंकि ये एकदम गंगा किनारे है तो यहाँ से बाहर इस प्रोमेनाड पर भी आ सकते हैं। शाम में 6 से 7 बजे की आरती भी आप यहीं से देख सकते हैं। इनका लोकेशन ही इनकी सबसे बड़ी प्लस पॉइंट है। अगर आप शहर की चहल पहल से थोड़ा दूर फिर भी गंगा के करीब रहना चाहते हैं तो ये जगह बेस्ट है। यहाँ प्रति रात स्टे की कीमत आपको 6,500 रुपए से शुरू हो सकती है। rishikesh में रहने के लिए एक और ऑप्शन है, वो है ये कॉटेजेस। इसमें 2 मंजिलें हैं, नीचे लिविंग रूम और डाइनिंग रूम एरिया है और ऊपर है बेडरूम्स। बेडरूम्स बहुत ही कोजी और सुंदर से हैं और फैमिली के साथ या बड़े ग्रुप में रहने के लिए ये कॉटेजेस बेस्ट हैं। ये मेन मार्केट से थोड़ा सा दूर है लेकिन बहुत ही शांत और सुंदर है। यहाँ पर खाना भी बिल्कुल घर जैसा मिलता है। इनके स्टाफ मेंबर्स बहुत ही मदद करते हैं और अच्छी खातिरदारी भी करते हैं। यहाँ रहने के चार्जेस 10 से 15 हजार रुपए के बीच हो सकते हैं और इनका नाम और लोकेशन डिटेल्स मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी।
rishikesh आने के लिए सबसे बेस्ट समय है सितंबर से मार्च के बीच। उस वक्त यहाँ का मौसम बहुत सुहाना होता है और नदी का प्रवाह भी शांत और धीमा होता है। इस समय यहाँ का तापमान भी 20 से 25 डिग्री सेल्सियस रहता है, पर दिसंबर, जनवरी और फरवरी में बहुत ज्यादा ठंड भी हो सकती है। अब आते हैं सबसे इंपॉर्टेंट सवाल पे, ट्रिप का टोटल बजट कितना है। मैंने आपको हर चीज की अलग अलग कॉस्टिंग ऑलरेडी बता दी है, लेकिन अगर आप इस वीडियो में बताई सारी की सारी चीजें करना चाहते हैं तो मैं सजेस्ट करूंगी आप इसे 4 या 5 दिनों की आइटनरी बनाएं। पहले 2 दिन रखें rishikesh में, एक दिन Devprayag में और एक दिन Haridwar में, और हो सके तो रिटर्न जर्नी पर थोड़ा बहुत देहरादून भी एक्सप्लोर कर ही लें। इस ट्रिप का पूरा खर्चा, उसमें 4 नाइट्स का एवरेज होटल कॉस्ट, ट्रैवल और खाना पीना पकड़कर 25 से 30 हजार रुपए हो सकता है। इस बजट को घटाने के लिए और पैसे बचाने के लिए आप लोकल ट्रांसपोर्ट का इस्तेमाल करें, होटल बुकिंग काफी एडवांस में करें, Street Food और लोकल फूड ट्राई करें, वीकेंड और हॉलिडेज पर ट्रैवल ना करें। इस वीडियो को सेव करके ये आइटनरी और rishikesh का पूरा गाइड याद रखें। अगर ये वीडियो देखकर आपको rishikesh जाने का मन हुआ तो मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताएं, और ये वीडियो आपके लिए यूजफुल रहा तो इसे एक बड़ा सा लाइक they दें और अपने दोस्तों और परिवार वालों के साथ शेयर करें। ऐसे और ट्रैवल गाइड्स के लिए sugarspicenice hindi channel को सब्सक्राइब करें। और अब मिलते हैं मेरे अगले वीडियो में। बाय।